प्रभु भक्तजनों, इस साल कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी 5 नवंबर 2023 रविवार को है। इस दिन माताएँ अपनी संतान के लिए, उनकी सुख समृद्धि के लिए ahoi ashtami का व्रत रखती हैं। ahoi ashtami के व्रत की विधि बिल्कुल करवा चौथ जैसी ही होती है। इस दिन महिलाएँ पूरे दिन संतान की लंबी उम्र की कामना करते हुए व्रत रखती हैं और रात को तारों को अर्घ्य देने के बाद पारण करती हैं। कुछ माताएँ चाँद को देखकर तो कुछ तारों को देखकर व्रत खोलती हैं। इस साल ahoi ashtami के दिन कई शुभ संयोग बन रहे हैं। अहोई माता के पूजा का शुभ मुहूर्त होगा 5 नवंबर की शाम को पाँच बजकर तैंतीस मिनट से लेकर छः बजकर बावन मिनट तक। इस दिन सूर्यास्त प्रदोष काल सूर्यास्त के बाद शुरू होता है और इसी समय ahoi ashtami की पूजा की जाती है। इस दिन शिवजी, पार्वती जी और पूरे शिव परिवार की पूजा की जाती है। पूजा के समय अपने हाथ में सात अलग-अलग प्रकार के अनाज रखे जाते हैं। कथा सुनने के बाद भगवान को भोग लगाया जाता है और अर्घ्य देने के बाद सबसे पहले बच्चों को खाना खिलाया जाता है। आइए सुनते हैं ahoi ashtami की पूजा के दौरान सुनाई जाने वाली कथा। इस कथा के अनुसार प्राचीन काल में किसी नगर में एक साहूकार रहता था। उसके सात लड़के थे। दीपावली से पहले साहूकार की स्त्री घर की लीपा पोती के लिए मिट्टी लेने के लिए जंगल में गई और कुदाल से मिट्टी खोदने लगी। देवयोग से उस जगह एक सेह की मांद थी। सहसा साहूकार की पत्नी की हाथ से कुदाल लगने से एक सेही का बच्चा मर गया। अपने हाथ से हत्या हुई देखकर साहूकार की पत्नी को बड़ा दुख हुआ, परंतु अब क्या हो सकता था। वह शोकाकुल पश्चाताप करती हुई अपने घर लौट आई। इसके परिणाम स्वरूप सेह ने साहूकार की पत्नी को श्राप दे दिया। कुछ दिन बाद उसके बेटे का निधन हो गया। फिर दूसरा, तीसरा और ऐसे वर्ष भर में उसके सभी बेटे मर गए। महिला अत्यंत व्यथित रहने लगी। एक दिन उसने आस पड़ोस की महिलाओं को विलाप करते हुए बताया कि उसने जानबूझकर कभी कोई पाप नहीं किया। हाँ, एक बार खदान में मिट्टी खोदते समय अनजाने में उसके हाथों से एक सेही के बच्चे की हत्या अवश्य हुई है और उसके बाद से उसके सातों बेटों की मृत्यु हो गई।
यह सुनकर पास पड़ोस की वृद्ध औरतों ने साहूकार की पत्नी को दिलासा देते हुए कहा कि तुमने यह बात बताकर पश्चाताप किया है, तुम्हारा आधा पाप नष्ट हो गया। अब तुम उसी अष्टमी को भगवती माता की शरण लेकर से और सिंह के बच्चों का चित्र बनाकर उनकी आराधना करो और क्षमा याचना करो। ईश्वर की कृपा से तुम्हारा पाप धुल जाएगा। साहूकार की पत्नी ने वृद्ध महिलाओं की बातें मानकर कार्तिक मास की कृष्ण पक्षी की अष्टमी को उपवास और पूजा याचना की। वह हर वर्ष नियमित रूप से ऐसा करने लगी। तत्पश्चात उसे सात पुत्र रत्नों की प्राप्ति हुई। तभी से अहोई व्रत की परंपरा प्रचलित है। जैसे अहोई माता ने साहूकार की पत्नी को पुत्र रत्न दिए, वैसे ही सबको, कथा सुनने वालों को, कथा कहने वालों को, व्रत करने वालों को उनके बच्चों की लंबी आयु का वरदान दे। जय हो अहोई माता।